Suramere majjapammadakkhana veramani sikkhapadam samadiyami. Suramere majjapammadakkhana veramani sikkhapadam samadiyami.
Sudhir Raj sir, आप पहले बात करो, मैं 10 मिनट लूंगा आखिरी का, मुझे 10 मिनट देना आपके इसमें से।
पहले ले लीजिए सर आप।
नहीं, आप बात करो, मैं करूंगा, मैं पॉलिटिकल के ऊपर ही बात करूंगा, बाद में बात करूंगा। आप प्लीज।
हमारे जो नए नए मिशनरी साथी हैं we the people समण संघ के, पॉलिटिकल पावर देख के ऐसे खींचे चले जाते हैं जैसे चुंबक लोहे को खींच लेती है, रम जाते हैं उसमें। उनको लगता है कि बस अभी सब समस्या का समाधान होने वाला है, सब मिलने वाला है। 70 साल से अगर कहीं कोई जगह फुल है पूरी हमारी, 70 साल से अगर कहीं सारी वैकेंसी पूरी हो रही है, सारा आरक्षण पूरा है, तो वो पॉलिटिक्स है। और सारा आरक्षण पूरा होने का मतलब है 22% लोग वहां हर समय रहते हैं। हर विधानसभा में, हर लोकसभा में, हर एमएलसी में, जहां जहां भी पार्षद हैं, मेंबर है, सब रहते हैं। और सारे के सारे जितने भी जाते हैं वो सबके सब शेड्यूल cast और शेड्यूल ट्राइब के नाम से जाते हैं। उनकी पहली और आखिरी जो पार्टी है वो शेड्यूल cast और शेड्यूल ट्राइब है। और अगर वो शेड्यूल cast और शेड्यूल ट्राइब नामक पार्टी में ना हो, SC ST ना हो, तो वो वहां जा ही नहीं सकते। और जैसे ही चुनाव आयोग उनको प्रमाण पत्र पकड़ाता है कि अब आप विधानसभा में, लोकसभा में या कॉरपोरेशन के अंदर जाने के लिए एंटाइटल हो गए, जीत गए, वैसे ही उस पार्टी को छोड़ देते हैं वो। फिर उनकी वो SC ST party नहीं रहती। फिर वो जो अलग अलग जाति जैसे जो कबीले बने हुए हैं जिनको राजनीतिक पार्टी कहते हैं, उनके गुलाम हो जाते हैं वो लोग। और 70 साल से कोई पहाड़ नहीं तोड़ा, इनके रहते रहते सारे जितने भी बाबा साहब अधिकार लेके आए थे, इनके रहते रहते गए हैं, और फिर भी इनके ऊपर यकीन है। मतलब इससे बड़ा मजाक, इससे बड़ा बेवकूफी और इससे बड़ी नालायकी समण समाज के लिए कोई होगी नहीं। दुनिया थूकती है और दुनिया हंसती है कि ये जो शेड्यूल cast और शेड्यूल ट्राइब नाम से जो भर्ती होती है लेजिस्लेटिव सिस्टम के अंदर, पार्लियामेंट्री सिस्टम के अंदर, वहां ये लोग उन्हीं के अगेंस्ट काम करते हैं और इनके लोग इनका एक बाल नहीं तोड़ सकते।
फूंक नहीं मार सकते, पैरों में पड़े रहते हैं इनके लोग इनके, और फिर इन्हीं से उम्मीद करते हैं। ठीक वैसे ही जैसे मंदिर में जाके देवता पे चढ़ाते हैं और देवता से मन्नत मांगते हैं और फिर जूते खाते हैं और फिर मन्नत मांगते हैं और फिर जूते खाते हैं और फिर पैसा देते हैं और फिर मन्नत मांगते हैं। ठीक वही सिस्टम है, वही जाति का सिस्टम ठीक वैसा ही पार्टियों में लागू है। समण समाज के जब टुकड़े होते हैं तो वर्ण बनते हैं, और जब वर्ण बनते हैं तो जातियां बनती हैं, और जातियां बनती हैं तो संगठन बनते हैं, तो उन संगठनों में राजनीतिक संगठन भी आते हैं जो ठीक जाति की तरह बिहेव करते हैं। और फिर भी उन पर यकीन है, क्योंकि उन पे यकीन दिलाने के जो ठेकेदार हैं और जो उन पे यकीन दिलाने के जो लोग हैं वो इतने शातिर हैं कि वो इसकी हवा नहीं लगने देते कि हम ही तुम्हारा कत्ल कर रहे हैं और हम ही तुम्हारे कातिल हैं। और फिर कातिल इतने बढ़िया कपड़े और इतनी बढ़िया बातें करके आता है कि फिर उसके हाथ में अपनी तलवार दे देते हैं कि ले फिर हमारा कत्ल कर और अब हमारे बच्चों का कत्ल कर। और वो कत्ल करते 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 आज ये स्थिति आ गई कि पीछे झाड़ू और आगे थूकने के लिए घड़ा मिलने वाला है। छोटी छोटी बातों में भूल जाते हैं कि हमारा मिशन क्या है क्या नहीं है। 1.25 लाख प्राइमरी स्कूल अब से 4 साल पहले बंद हो चुके हैं, 5 साल पहले, क्योंकि आप संज्ञान नहीं लेते और आपको जरूरत भी नहीं है और यहाँ कोई संज्ञान नहीं लेता। ये जो मध्य प्रदेश के अंदर जो एजुकेशन सिस्टम है ये ट्रायल बेसिस पे स्टार्ट होने वाला है, अखबार में आया हुआ है, इसको पढ़ सकते हो आप। पढ़ेगा कौन जब तक आपको यहाँ कोई पॉलिटिकल आदमी ना बताए, आपको नहीं समझ में आने वाला है। पर पॉलिटिकल आदमी जो आपको सॉल्यूशन देगा वो एजिटेशन का देगा। वो कहेगा सारे एमएलए एमपी बुलाने हैं, और ये सारे एमएलए जो एमपी बुलाने हैं ये कई बार बुला चुके हैं। दिल्ली के अंदर कई बार कवायद हो चुकी है सारे एमएलए एमपी बुलाने की, कोई पहाड़ नहीं टूटता उनसे, क्योंकि वो एससी एसटी के एमपी एमएलए है ही नहीं। ये जो दो विधान चलते हैं, दो पार्लियामेंट चलती हैं, एक विसंविधान के ऊपर एक संविधान के ऊपर, इसको समझ लो। इसको बार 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 बताया जाता है, बार बार बताया जाता है, मगर आप इसको समझने को तैयार नहीं हो तो घड़ा खरीद लो, झाड़ू खरीद लो, फिर समझा देते हैं, फिर समझ लो भाई। जो मनुस्मृति आधारित राजनीति होती है वो असली राजनीति है, क्योंकि वो खुल के कहती है कि ये राजा की नीति है, इसमें राजा प्रधान होगा, ये राजा की नीति है। जो आप कर रहे हो, जो भारत में चल रहा है, वो मनुस्मृति की राजा की नीति है, वो संविधान की नीति नहीं चल रही है। आपको लगता है कि संविधान की नीति चल रही है, दरअसल हमारी जो गणनीति थी वो तो उसी दिन किल हो गई, उसी दिन खत्म हो गई, उसी दिन उसकी गर्दन मरोड़ दी गई जिस दिन हमारे बाबा साहब का सेपरेट इलेक्टोरल जो अलग से चुनाव करने का जो तरीका था, उस तरीके को उन्होंने मजबूर करके बाबा साहब पे जबरदस्ती करके, उनको ब्लैकमेल करके, उनको थ्रेट दे के, उनको घुटनों पे लाके, और उनके उन्होंने जो खून के आंसू से जो वो साइन किया ना वहां पूना पैक्ट में, हमारी तो गणनीति खत्म हो गई वहां, क्योंकि अब सेपरेट इलेक्टोरल नहीं है हमारे पास में, अपना आदमी चुनने का अधिकार नहीं है। अब आपको ये कहा जाता है, ये लो भाई, ये लो टोकरा, इसमें कुछ बैंगन है, एक आध बैंगन छांटो, नहीं जो तुम्हें छांटना है छांटो तो छांटो, नहीं तो निकलो यहां से, तुम्हारी कोई जरूरत नहीं है। और ये जो सेब का टोकरा है इसकी तरफ मत देखना, ये तुम्हारा नहीं है। तो कैसे चुनाव होता है? चुनाव के अंदर अब कबीले आ गए हैं, अब ग्रुप आ गए हैं, वो ग्रुप कैंडिडेट खड़े करते हैं जिनको पार्टियां बोलते हैं। वो पार्टियां कैंडिडेट खड़ा करती हैं और आपको कहती हैं इन कैंडिडेट में से चुनना है। आप मना कर दो, हम तो नहीं चुनते इन बैंगन में से, हम तो अपना सेब चुनेंगे, बढ़िया फर्स्ट क्लास डिलीशियस कश्मीरी सेब चुनेंगे, हम तो सेब चुनेंगे जो हमारा हिमाचल प्रदेश से आया हुआ है उसको चुनेंगे। <laughs> कह रहे नहीं चुन सकते क्योंकि वो बहुत महंगा है, उसमें 600 करोड़, 500 करोड़, 1000 करोड़, 2000 करोड़ लगते हो, आपके पास तो पैसा है नहीं, कितना पैसा खर्च कर लोगे आप, आधा दून पैसा होता है। तो पॉलिसी जानबूझ के महंगी की। तो सरकार पैसा नहीं देती लड़ने के लिए, ना उसको देना है, क्योंकि वो सरकार मनुस्मृति आधार पर चल रही है। वो जो लोग हैं मनुस्मृति पर आधार चलते हैं, वो आपको बिना पैसे के चुनाव कैसे लड़ा देंगे, फिर तो आप आ जाओगे वहां। इसलिए आपके चुनने का अधिकार वहां है नहीं। तो जिसको कहते हैं कि मीडिया, वो आपका नहीं है। आप बार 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 उसे शिकायत करके भीख मांगते हो, वो हंसता है, वो थूकता है आपके ऊपर कि ये बार बार मुझसे कहते हैं कि मीडिया से, अरे जब मीडिया आपका है नहीं तो उससे क्या रोना और क्या धोना, और पैसा आपके पास है नहीं और माफिया आप हो नहीं, तो आपके पास में सिर्फ मैन पावर है और उसका इस्तेमाल करना आप जानते नहीं, उसका भी इस्तेमाल कोई और कर कर जाता है। तो यहां एक व्यक्ति अगर कैसे ही सामदाम दंड भेद से जीत के आ भी जाए, मान लो एक आध सेब वहां पहुंच भी जाए, तो वहां सुनते नहीं, क्योंकि जो पूरा पूरा सिस्टम है वो ये कहता है कि एक व्यक्ति की बात भी सुनी जानी चाहिए संविधान के अंदर, मगर वहां तो कबीले बने हुए हैं, वो कबीले दबा देते हैं, वो सुनते नहीं, उसको निराश कर देते हैं, उसकी हंसी उड़ा देते हैं, शोर मचा देते हैं वहां, उसकी बात कहीं आती नहीं। और अगर सुन भी ले तो उसकी बात को मानेगा कौन? कोई मानता नहीं, क्योंकि बहुत चलता है। इसलिए पूरा का पूरा सिस्टम ही खत्म हो चुका है। तभी खत्म हो गया था जब सेपरेट इलेक्ट्रोल हमारे हाथ से चला गया। क्या था सेपरेट इलेक्ट्रोल? हम अपने लोगों में से खुद खड़ा करेंगे और कोई दूसरा आदमी नहीं बोलेगा। यह था गणतंत्र। गण परिषद बैठेगी और वो कहेगी फलाना आदमी अच्छा है, इसको चुनना है, चुना जाएगा। तो गण नीति थी, तो गण व्यवस्था थी।
अब उल्टी है, ऊपर से आपकी तो इतनी भी नहीं चल सकती कि आप कागज पर ठप्पा लगाओगे या मशीन में बटन दबाओगे, आपकी तो इतनी भी औकात नहीं है। सारी की सारी पार्टियां गई थी इलेक्शन कमीशन के आगे, भगा दिए। तो ये जो राजनीतिक पार्टी आ रही हैं, ये जब अपने लिए मशीन से कागज नहीं बदलवा पाई, ईवीएम से जब कागज नहीं लेके आई, क्या एजिटेशन करेंगी, क्या जीतेंगी, क्या भला करेंगी? तो समझ में नहीं आता इस बात को कि सारा सिस्टम कोलैप्स हो चुका है, सारा सिस्टम खत्म हो चुका है। मगर राजनीतिक आदमी और राजनीतिक पार्टी के जो लोग हैं वो आपको कभी भी इस चश्मे को उतरने नहीं देंगे कि राजनीति ही सर्वोपरि है, राजनीति ही कर्ज कर सकती है, क्योंकि उनको तो राजनीति करनी है भाई, उनका तो मिशन और एम राजनीति करना है। कितने दिनों से उनको एमएलए, एमपी और मिनिस्टर बनने की कोशिश में लगे पड़े हैं। सपना होता है, रात को सोते हैं तो प्रधानमंत्री की शपथ लेकर सोते हैं, सुबह उठते हैं तो सीएम की शपथ लेकर उठते हैं। दिन रात दिन रात दिन रात उनको क्या चाहिए? एक कार, एक घर, दो चार अफसर उनकी सुन लें, दो चार पैसा उनकी जेब में आ जाए, बस। इस समय वो पूरे के पूरे 70 साल से जितना हमारा बजट मिलता है 25% का, यानी 25% देश के अंदर कार हमारी, 25% के अंदर वो जो पैसा पूरा देश कमाता है वो हमारा, 25% कोठी हमारी, 25% एजुकेशन हमारी, 25% फैक्ट्री हमारी, 25% जमीन हमारी, 25% जितना भी उद्योग धंधा है वो हमारा, 25% बाजार हमारा, 25% जितनी भी नीति बनती है उनमें हमारे आदमी, 25% प्राइवेट सेक्टर में जितने लोग हैं उनमें हमारे आदमी, 25% सरकारी जितने क्षेत्र हैं उसमें हमारे आदमी, सब पूरे देश में हवा से लेके बादल से लेके और पेड़ पौधों तक में 25% की भागीदारी जन्मजात है हमारी, जन्मजात, इसको कोई मना नहीं कर सकता। और कहां बिक जाता है? 200-400-500 करोड़ का एक प्लॉट, 200-400-500 करोड़ किसी बैंक में। क्या 200-400-500 करोड़ क्या होते हैं 30 लाख और 20 लाख करोड़ के बजट में? एक चींटी के बराबर भी नहीं होते, 0.00001% नहीं होते, और उसमें ही हम तो स्वाहा हो जाते हैं। हमारी 25% आबादी साफ हो जाती है उसके अंदर। और वो एक कार में, एक मकान में, और एक मंत्री पद, और मंत्री पद भी क्या मिलता है? Social justice ministry. मैं दिल्ली में बूढ़ा हो गया यहाँ, जब हम सरकारी कर्मचारियों में दिल्ली प्रदेश का अध्यक्ष था तो वो सरकारी कर्मचारियों के जो ठेकेदार नेता थे वो खुश हो जाते थे कि आज मंत्री जी ने बुलाया और चलो उनकी कोठी पर चलना है। कहते कि सुधीर जी जल्दी आ जाओ, कहाँ चला? मंत्री जी क्या चलना। ऐसे करते थे जैसे कि पता नहीं कौन सा समाज को क्या मिलने वाला है। और भैया वहां जाके खड़े होते थे और पीछे हाथ बांध के ऐसे खड़े हो जाते थे जैसे मंत्री जी के कितने क्या बोलते सच्चे सिपा लगा रहे हैं। और हर बार एक ही मंत्री, सोशल जस्टिस मिनिस्ट्री। अब ये सोशल जस्टिस मिनिस्ट्री रह गई है कि हमारे लोगों के पास में? ये होम मिनिस्ट्री, ये फाइनेंस मिनिस्ट्री इसके काबिल नहीं है क्या? ये 25% लोग, ये सारी मिनिस्ट्री एक ही मिनिस्ट्री मिलती है, हर जगह एक ही मिनिस्ट्री मिलती है और कोई मिनिस्ट्री नहीं मिलती। तो कमाल हो रहा है। और मिनिस्ट्री में भी क्या होता है आपको पता है, सब चीजें सब चली गई, एजुकेशन चली गई, ना फ्री बीज है, ना फ्री पैसा, ना फ्री हॉस्टल, 25% का कहीं कोई नहीं, और बजट सारा खराब होता है।
तो ये सारी की सारी जो नीति और जो सारी की सारी गणनीति है जो आप यहाँ अभी बोल रहे हैं, एजुकेशन नीति, कर लो एजुकेशन नीति की बात, पूरी दुनिया में एजुकेशन नीति जो बुद्ध का एजुकेशन सिस्टम है उससे बेहतर कोई सिस्टम नहीं। फ्री, जंगल साफ करना, लोगों को पढ़ाना और फ्री, और कोई भी आ जाओ, सबके लिए समानता, चाहे बमणा आ जाओ चाहे समण आ जाओ, सबको पढ़ाते थे। बमणा समणा करके बोला करते थे, हर व्यक्ति को पढ़ाते थे और एक सा पढ़ाते थे, और पढ़ाने का एक सा आदेश था। लोग तक्षशिला और 12 यूनिवर्सिटियों में दुनिया से पढ़ने आते थे। हमने तो पैसे नहीं लिए किसी से भी, हम तो नहीं कहते थे कि तुम इतना पैसा दो। तो समझो कि एजुकेशन जो सिस्टम है वो देश में चल कहां से रहा है। आप क्या सोचते हो कि एजुकेशन जो सिस्टम है उसको यहाँ चंद लोग यहाँ मिनिस्ट्री में, एजुकेशन मिनिस्ट्री में बैठ के बना रहे हैं? क्या इनमें इतनी कुव्वत, इनमें क्षमता है? ये आयरलैंड से चल रहा है, ये इसराइल से चल रहा है, ये इंग्लैंड से चल रहा है, क्योंकि उनके पास काम नहीं है। एजुकेशन में अगर आप ध्यान दोगे कि जो नॉन टेक्निकल एजुकेशन है, यानी कि जिसमें लैब की जरूरत नहीं पड़ती है, जिसके अंदर प्रैक्टिकल की जरूरत नहीं पड़ती है, जिसके अंदर सामान की जरूरत नहीं पड़ती है, जैसे इंग्लिश है, हिंदी है, लैंग्वेज है, या जो सोशल स्टडी है, या ज्योग्राफी है, ये ऐसी जो लैंग्वेज है, ऐसी जो, या एमबीए है, या जो ऐसी इंजीनियरिंग है जो किताबों से पढ़ाई जा सकती हैं, वो ऑनलाइन पढ़ सकते हो आप। उसकी ऑनलाइन एक क्लास होगी, पूरी दुनिया पढ़ सकती है, उसमें काय का पैसा लगता है। मगर भारत से हर साल लाखों बच्चे जाते हैं जिनका एक साल का मिनिमम खर्चा 30 लाख रुपया है। मिनिमम 30 लाख, 20 लाख की फीस होती है, 10 लाख रुपए उनके एक्स्ट्रा खर्चे के होते हैं, और उनके 2 साल के और 3 साल के और 1 साल के कोर्स होते हैं, और वो सारे यहाँ जा रहे हैं। अगर एजुकेशन सिस्टम यहाँ डेवलप हो गया भारत के अंदर, और भारत के अंदर यूनिवर्सिटी सफिशिएंट हो गई और स्कूल सफिशिएंट हो गई, तो आयरलैंड घुटनों पे आ जाएगा, जो ब्रिटेन है घुटनों पे आ जाएगा, जो ऑस्ट्रेलिया है घुटनों पे आ जाएगा, जो कनाडा है घुटनों पे आ जाएगा, क्योंकि इनकी एजुकेशन इंडस्ट्री चल रही है। और पूरी दुनिया के लोगों को ये पढ़ाने का दावा करते हैं कि उनकी एजुकेशन श्रेष्ठ है। उनकी एजुकेशन श्रेष्ठ होती तो हम गरीब क्यों होते? उनकी एजुकेशन सिस्टम अगर अच्छा होता तो ये जितने एशिया के थर्ड वर्ल्ड कंट्री हैं ये गरीब क्यों होते? इनमें इतने सारे लोग पढ़ पढ़ के आ रहे हैं, वही रिच हो रहे हैं, वही पढ़ा रहे हैं और वही रिच हो रहे हैं, वही पढ़ा रहे हैं और वही मालदार हो रहे हैं। तो वो हमारे एजुकेशन सिस्टम को हमारे लोगों के द्वारा, हमारी गवर्नमेंट के द्वारा ही खत्म कर रहे हैं। तो यूनिवर्सिटियां जब यहाँ आ रही हैं तो उनमें विदेशी शेयर है। ये ठीक वैसे है जैसे जब पहले अंग्रेज आए थे, जर्मन आए थे, फ्रांसीसी आए थे, पोलिश आए थे, पोलैंड के लोग आए थे, तो उन्होंने भारत पे हमला किया कि यहाँ के मसाले बहुत अच्छे हैं, तो मसाले ले लिए जाने हैं। तो मसाले लेने के लिए हम बार बार आते हैं, बार बार जाते हैं। तो मसाले जब यहाँ हम कब्जा कर लेंगे और यहाँ ईस्ट इंडिया कंपनी खोल लेंगे तो मसाले हम इनसे सीधे यहाँ खरीदेंगे तो ज्यादा फायदा होगा। तो उन्होंने ईस्ट इंडिया कंपनी खोली। फिर उन्होंने कहा कि अगर हम इनके शासक बन गए और इन पर रूल कर लिया तो फ्री में हमें मसाले मिलेंगे और भी सामान मिलेगा। तो उन्होंने यहाँ पे अपना राज स्थापित कर लिया।
फिर राज स्थापित करने के लिए उन्होंने कहा या पुल बनाने पड़ते हैं, सड़क बनानी पड़ती है, रेल बनाने पड़ते हैं, इन लोगों को सिखाना पड़ता है, ऑफिस चलाना पड़ता है, जहाज बनाने पड़ते हैं, चलाने पड़ते हैं, कपड़ा बुनवाना पड़ता है। इसमें बहुत टाइम लगता है, बहुत पैसा लगता है। और बीच बीच में झगड़े भी होते रहते हैं। ये लोग कहते हैं अंग्रेजी हमारा देश छोड़ो, फ्रांसीसी हमारा देश छोड़ो, पुलिस हमारा देश छोड़ो, ये और आफत है इसको समझाने के लिए। तो बोले इनका माल ही तो चाहिए, तो इनका माल लेने के लिए काम करो, इनके देश को छोड़ो। और वो देश छोड़ के चले गए। तो उन्होंने अपनी मल्टीनेशनल कंपनियां खोल ली और उन कंपनियों में यहाँ के लोगों को सीईओ बना दिया, पार्टनर बना दिया। तो यहाँ के जो शातिर और गद्दार लोग थे वो उनकी कंपनियों में हिस्सेदार बन गए, विदेशी कंपनियों में। जो कहते थे कि विदेशी कपड़ा जलाएंगे वही विदेशी कंपनियों में ठेकेदार बन गए। जो कहते थे कि विदेशी जनजागरण करेंगे और स्वदेशी आंदोलन चलाएंगे वही इन कंपनियों में हिस्सेदार बन गए। अब लूट बिना उसके होने लगी। अब देश में जाके शासन करने की जरूरत नहीं है, पैसा ही तो आना है वहां से। तो यहाँ कंपनियां माल बनाती हैं और उनके यहाँ भेज देती है और वो बेचते हैं और पैसा जा रहा है। ये काम होने लगा। तो वही काम एजुकेशन का होता है। एजुकेशन में उन लोगों ने वहां जो इंडस्ट्री खोली है, यहाँ के लोग जाएंगे। तो उन्होंने कहा कि हमें अपने देश में इस कचरे को बुलाने की क्या जरूरत है पढ़ने के लिए, एक काम करो, इनकी वहां यूनिवर्सिटी बनवा दो, इनका प्राइमरी एजुकेशन खत्म कर दो सारा का सारा, और इनके यहाँ जो यूनिवर्सिटी बने उसको महंगा कर दो और अपने टीचर वहां भेजो और ऑनलाइन कोर्स करेंगे, नाम हमारा रहेगा, फ्रेंचाइजी इनकी रहेगी और इन्हीं के लोगों को पार्टनर बना दो। वही सिस्टम भारत में दोबारा से आ रहा है कि पार्टनर वो रहेंगे, नाम उनका रहेगा, एक पैसा जाता है यहां से जिसको बोलते हैं कि ये रॉयल्टी है, ये रॉयल्टी है, रॉयल्टी के नाम पे करोड़ों रुपया जाता है। ठीक ऐसे जैसे दिल्ली के अंदर एक डीपीएस मथुरा कॉलेज खुला, दिल्ली पब्लिक स्कूल खुला डीपीएस। वो हमारे एक मुस्लिम मिनिस्टर रहे हैं, जामिया में रहते हैं, वहां उनका, वो कांग्रेस के नेता भी हैं, उनका वो कॉलेज है, स्कूल है। उसका बड़ा नाम हुआ क्योंकि उसमें मेहनत की जो कुछ प्रिंसिपल वगैरह थी। तो लोगों ने कहा डीपीएस में बच्चे को पढ़ाना, तो डीपीएस में डिमांड होने लगी, तो डीपीएस में पढ़ाने के लिए फीस बढ़ गई। तो उन्होंने कहा स्कूल कम पड़ रहा है, तो कहीं और जगह थी तो उसको कह दिया तू डीपीएस के नाम से खोल ले, हम तुमको फ्रेंचाइजी देते हैं, यानी कि तुझको हम राइट देते हैं कि तू डीपीएस का नाम से स्कूल खोल ले। उसने खोल लिया, तो नाम का पैसा लेते हैं वो हर महीने। तो जितने भी डीपीएस खुले हुए हैं वो हर महीने डीपीएस नाम रखने का पैसा देते हैं। ठीक वही सिस्टम है कि जो बाहर की यूनिवर्सिटियां यहाँ आएंगी, जिनके नाम होंगे और जिनको यहाँ के लोग चलाएंगे, वो नाम का पैसा देंगे। तो वो ये कहते हैं कि इन स्टूडेंट्स को, कचरे को यहाँ बुलाने की जरूरत नहीं है, पैसा तो आ ही रहा, मेन काम तो पैसा लेने का है, तो पैसा आ रहा है, तुम पैसा कमाते रहो, देते रहो, जबकि पढ़ाई में पैसा नहीं लगता। ये हमारा पुराना सिस्टम है, ये हमारा समणों का सिस्टम है, ये बुद्ध का सिस्टम है। बुद्ध का एजुकेशन सिस्टम दुनिया में सबसे बेहतरीन सिस्टम है, जिसमें एक रुपया नहीं लिया जाता, जिसके अंदर जो शासन राजा होता था वो यूनिवर्सिटियों को जमीन देता था और कुछ गांव देता था कि इस गांव का टैक्स और इस गांव से जमीन से जो पैदा होगा उससे ये यूनिवर्सिटी चलेगी। और भिक्खु लोग खुद भी पैदा करते थे और खुद भी वहां क्या बोलते हैं चीजें पैदा होती थी, उससे वो अपनी यूनिवर्सिटी चलाते थे। ये जो तक्षशिला यूनिवर्सिटी है ये ऐसी चला करती थी। और ये नालंदा यूनिवर्सिटी में तो बाकायदा राजाओं ने जमीन और गांव दिए हैं जिनके टैक्स से वो नालंदा यूनिवर्सिटी चला करती थी और स्टूडेंट फ्री था। ये सारा का सारा सिस्टम एजिटेशन से वापस नहीं आने वाला है। कोई आपको कहे कि इसके लिए एजिटेशन करना है, कोई कहे कि सरकार पे दबाव बनाना है, भैया काय काय का दबाव डालोगे सारी सारी। अभी यहाँ कोई कल को मैं आपको ये कह दूं कि देखो हमारी तो सारी सारी सरकारी नौकरी चली गई और अब हम एक काम करेंगे, सब लोगों को बुला के इस पर मंत्रणा करेंगे पूरे देश के लोगों से और एक चीज एक पार्टी बुलाएंगे और बात करेंगे। तो फिर मैं परसों को आपको ये कहूंगा कि भाई हमारे तो जितने भी नौजवान हैं उन सबको बहुत बड़े रोग हो गए, उनकी सेहत खराब है, तो हॉस्पिटल भी हमारे सब बेकार हो गए, हॉस्पिटल सारे बिक गए, तो उसके लिए भी हम मंत्रियों से मंत्रणा करेंगे कि आओ भाई आओ। फिर हमारे बुनकर आएंगे, वो कहेंगे जी हमारे हाथ का काम चला गया, सारा काम फैक्ट्री ले ली, तो उसके लिए भी हम चर्चा करेंगे। फिर हमारे इंडस्ट्री वाले आएंगे छोटे वाले, वो कहेंगे हमारी छोटी छोटी इंडस्ट्री बंद हो गई, तो उसके लिए हम सारे मंत्रियों को बुलाएंगे, देश के मंत्रियों आओ भाई हमारे सारे लोग बेरोजगार हो गए। भाई किस किस को करेंगे? यहाँ कोई समस्या इतनी ज्यादा है कि आपके 7-8 साल निकल गए और निकल जाएंगे। इलाज एक ही है, सॉल्यूशन एक ही है, और सॉल्यूशन वही है, आप सारे काम छोड़ के इकट्ठा होना है। ये इसमें तर्क वितर्क मत करो। यहाँ ये तर्क वितर्क करके जो आप टाइम खराब करते हो, यहाँ पे ये बताओ कि आज 313 लोग हो गए तो कल 626 कब होंगे तो जीतोगे। जिस दिन आपके मल्टीप्लाई होने शुरू हो गए, मल्टीप्लाई होने शुरू हो गए तो जीतोगे। भाई एमपी एमएलए मिनिस्टर आपके नहीं है, इसको दिमाग में उठा लो, और नहीं तो और एक्सपेरिमेंट कर लो, और नहीं तो पुराने एक्सपेरिमेंट है उसको देख लो। हमने भी बुलाए, जब ये क्या बोलते ओएम गए थे और पार्लियामेंट के अंदर वहां बुलाए, ये सब अपनी अपनी पार्टियों के व्हिप से हैं। संविधान के अंदर एक व्हिप आ चुका है कि पार्टी से बाहर आदमी नहीं बोल सकता, बोलेगा तो उस पर क्वेश्चन उठ जाएगा, उसकी सदस्यता चली जाएगी। वो पार्टियों के गुलाम है, बधुआ मजदूर है उनका, भैया उन्हें नौकरी करनी है। साफ साफ एक दिन क्या बोलते हैं रामराज जो उदित राज है, उन्होंने साफ कहा है कि भैया मेरी भी नौकरी है जैसे तुम्हारी नौकरी है, तो नौकरी वाला आदमी तो भैया नौकर होता है, तो आप क्या उसे जनता का प्रतिनिधि समझ रहे हो क्या? अपना SC ST का प्रतिनिधि समझ रहे हो क्या? आपने तो चुना ही नहीं, आपको तो ये कहा गया ये टोकरे में बैंगन छांट लो कोई सा भी। जब ऐसी कॉन्स्टिट्यूएंसी के अंदर आप लोकसभा में एक ऐसी कैंडिडेट को चुनते हो तो वो सारे एससी होते हैं, तो वो सारे एससी के नाम के बैंगन है। चुन लो कौन सा चुनोगे आप, चुनोगे तो एससी, मगर वो किसी ना किसी का कबीले का गुलाम होता है वो। इसलिए स्पष्ट रूप से समझ लो, बार बार समझ लो, नहीं समझ में आ रहा है तो भैया मरने की तैयारी करो। क्यों खामे का झगड़े पड़ रहे हो? हांडी वांडी खरीद लो, अभी सस्ती मिल जाएगी, वो झाड़ू वाड़ू खरीद लो, वो सस्ते मिल जाएगा। और ये जिन मकानों में बड़े बड़े में रहते हैं उनको जरा रोज रात को ध्यान से देखा करो, आपकी औलाद को नसीब नहीं होने वाले। कोई कहता हो जी मैं क्या बोल रहा हूँ क्या नहीं बोल रहा, भैया जब बाबा साहब आए तो आप झोंपड़ों से मकान में आए। जब झोंपड़ों से आदमी मकान में आ सकता है पक्के में, तो पक्के मकान से झोंपड़े में भी जा सकता है। पढ़ाओगे ना, जब पढ़ाओगे तो 1 करोड़ में डॉक्टर इंजीनियर बनाओगे और 50 लाख में इंजीनियर बनाओगे, 50 लाख में MBA बनाओगे, नौकरी कहाँ कराओगे उसको? कौन सी इंडस्ट्री है आपकी, कौन से मेडिकल स्टोर आपके हैं, कौन से हॉस्पिटल आपके हैं? सरकारी तो सारा बिक जाएगा। सरकारी सिस्टम के ऊपर आप डिपेंड थे, वो तो खत्म हो गया। अब कौन से सिस्टम में जाओगे? प्राइवेट वाला पूछता नहीं, वहां तो जात पूछेगा। जिस जात से जात से जात से या जिक्र करते हो, जिस जात को लपेट के बैठे हुए हो, वो एक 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 कदम पे आपका खून पिएगी, तो कैसे करोगे? तो उस सिस्टम को अगर नहीं समझ में आ रहा है तो बार बार समझो, बार बार समझो, बार बार समझो। बड़ी अगर गंभीर बीमारी है तो उसका पूरा का पूरा इलाज एक साथ होगा, छोटे छोटे इलाजों से बात नहीं बन रही है। 70 साल में ये हम करके देख चुके हैं। फिर ट्राई करते हो, फिर इसमें घुस जाते हो, फिर ट्राई करते हो, फिर इसमें घुस जाते हो, तो बच्चों को मरवाने का काम कर रहे हो। अपनी बुद्धि का इस्तेमाल किया करो। जब यहाँ कोई ये स्टेटमेंट दिया करे जी ऐसा करना वैसे करना है, तो अपनी पॉलिसी से हटके मत जाया करो, अपनी पॉलिसी को सुना करो कि क्या पॉलिसी है क्या नहीं है। यही पॉलिसी है और वो भी इसी पॉलिसी में चलते हैं। क्या कहते हैं? इकट्ठा करेंगे। अरे भाई टुकड़ों में क्यों इकट्ठा कर रहे हो? अब मास को इकट्ठा करने का समय आ गया है। प्रतिनिधियों से बात नहीं बन रही है। प्रतिनिधित्व को लेके आने से प्रतिनिधित्व की बात बन सकती है, हमारी बात नहीं बनने वाली। हमारी बात तो तभी बनेगी जब हम 2 अप्रैल को सारे सड़क पर आए, तो परमानेंट इकट्ठा होना पड़ेगा, हमें समझ में आ गया। हमारी बात तो तभी बनेगी जब हम जैसे किसान इकट्ठे हुए थे तब इकट्ठे हुए, और हमारी बात तो तब बनेगी जब हम पहले से इकट्ठे थे और इकट्ठे होकर हमारा संघ था। ये concept संघ का बहुत सारे लोगों के पेट में दर्द करता है, क्योंकि इस concept के अंदर कोई नेता नहीं है, इस concept के अंदर पैसा नहीं लेते, इस concept के अंदर लोगों से बात करते, नेताओं से बात नहीं करते, इस concept के अंदर हम सारे के सारे बराबर हैं, इस concept के अंदर कहीं ऊंची कुर्सी नहीं है, इस concept के अंदर कोई पद प्रतिष्ठा और मैं नहीं है, इस concept के अंदर सारे लोग इज्जत करते हैं एक दूसरे की, सर कह के बोलते हैं, बहन जी कह के बोलते हैं, भाई साहब कह के बोलते हैं। ये concept सबसे जबरदस्त है और ये इतना जबरदस्त concept है कि यही आपको बचाएगा और कोई नहीं बचा सकता। नहीं समझ में आता है तो बुद्ध को देख लिया करो कभी कभी, दुनिया का सबसे बड़ा क्रांतिकारी है, उसको भगवान भगवान मत बोला करो, भगवान बोल के बेइज्जती करते हो। जो धम्म गुरु, जो धम्म भीरु लोग हैं, पैरों में पड़े रहते हैं, वो पड़े रहे पैरों में। क्रांति के रूप में देखो, बाबा साहब क्या कहते हैं, खड़ा हुआ और खुली आंखों का बुद्ध अच्छा लगता है। क्या मतलब है इसका? बैठे हुए बुद्ध को नहीं कहा उन्होंने। ठीक है, जिन लोगों को अपना खाली अपना भला करना है वो जाएं ध्यान में, तपस्या में, बिजी में, अच्छी चीज है, बुद्ध की सारी चीजें अच्छी है, मगर हमारे काम की भारत में खड़ा बुद्ध और खुली आंखों का बुद्ध है, जो बाबा साहब Ambedkar ने अपने हाथों से चित्र बनाया खुली आंखों का। क्या कहते हैं? क्रांतिकारी बुद्ध चाहिए, चलता हुआ चाहिए। क्यों चाहिए? क्योंकि वो क्रांति का दुनिया का सबसे बड़ा मसीहा है, सबका बाप है, सबका पिता में है, समझ लो उससे। वो व्यक्ति साफ साफ तो कह रहा है मैं अकेला कुछ नहीं कर सकता, और ये भिक्खु संघ भी कुछ नहीं कर सकता। हाँ, अगर ये भिक्खु संघ सबको पढ़ा दे, अगर ये भिक्खु संघ सबको सब तक पहुंच जाए तो हो सकता है। खाली भिक्खु संघ को लेके बैठे रहते, खाली भिक्खु संघ के 200, 500, 1000, 10,000, 50,000 भिक्खुओं का जुट लेके बैठे रहते और पब्लिक के पास ना जाते तो क्या होता? कुछ ना होता। पढ़ाया तो पब्लिक को था, पढ़ाया तो हमको था, संघ तो वो था असली। मगर कोई व्यक्ति क्यों बताएगा आपको कि बुद्ध का असली संघ कौन सा था? वो तो ये कहेगा भिक्खु संघ में जाना है, ये जो पीले कपड़े पहनते हैं यही वो टीचर हैं, उन टीचर के स्टूडेंट तो हम हैं, पर हमें कौन पढ़ाने आएगा अब? अब भिक्खु है नहीं तो भैया आत्मदीपो भव बनो, खुद पढ़ो। बाबा साहब ने पूरा पूरा सिस्टम दिया हुआ है, अंग्रेजी में लिख दिया, कुछ लोगों ने उसको हिंदी में दे दिया, तो उसमें साफ तो लिखा हुआ है एजिटेट होना है, ऑर्गेनाइज होना है और एजुकेट होना है। उसमें कहाँ लिखा हुआ है आपको कि आपको प्रबुद्ध भारत बनाना है? उसमें कहाँ लिखा हुआ है कि आपने बहुत ज्यादा सरकार में जाके मंत्री बनना है? उसमें कहाँ लिखा हुआ है कि आपने पॉलिटिक्स करनी है? पर तीन वाक्यों में ना तो वो पॉलिटिक्स कहते हैं, ना वो प्रबुद्ध भारत कहते हैं, ना वो कुछ पैसा इकट्ठा करने को कहते हैं। वो सीधा सीधा कहते हैं संघ बना लो और जागृत हो जाओ, और उसके बाद जो एजिटेट वाला काम है वो अपने आप हो जाएगा। एजिटेट का मतलब है कि जो अननेचुरल चीज है, जो आर्टिफिशियल चीज है, उनके अगेंस्ट में खड़ा होना है, प्राकृतिक चीजों के साथ जाना है। ये सिंपल सिंपल सी बातें हैं। इस बात को अपनी बुद्धता दिखाने के लिए, अपनी विद्वता दिखाने के लिए एक सब्जेक्ट जरा सा छेड़ दो यहाँ फालतू का। क्या सब्जेक्ट छेड़ा यहाँ पे अभी? सबसे पहले एक सब्जेक्ट छेड़ा, किसी भाई ने यहाँ त्रिशूल पंचशील कराया, अरे ऊंची आवाज में कराया, ठीक है त्रिशूल पंचशील हो गया, इसको धीरे बोलना है, इसको नम्र बोलना है। इसमें जो आपने इसमें जो कहा है बुद्धं शरणम गच्छामि, ये शरणम नहीं है, शरणंग है। अरे भैया शरणंग जो पाली में है, शरणम वो संस्कृत है, दोनों का मतलब एक है, दोनों का मतलब अलग नहीं है। और अगर यहाँ ये सभा हमारी ना होके और ये किसी बम्मन की सभा होती तो सारे लोग ताली बजाते, कहते कितना सेन, कितना शानदार, कितना ऊंचा पड़ा है, ला तालियां ही तालियां होती, एक गलती ना ढूंढता उसकी कोई। अरे अपने आदमी की कोई गलती ढूंढते हैं क्या? किसी को कोई कहना हो तो फोन वोन में बता बतू दो, काम खत्म हो गया, सबके सामने थोड़ी करते हैं। क्यों उसको डिमोनाइज करते हो? ठीक है चिल्ला रहा है, अपना काम कर रहा है, बहुत बढ़िया सिपाही है हमारा, हम तो अपने हर सिपाही को सैल्यूट करते हैं। अरे कोई अगर ये आदमी कहे कि ये आदमी सबसे निकम्मा है, कुछ नहीं कर सकता, अरे संख्या तो बढ़ा रहा है हमारी, क्या संख्या बल और जनबल में ही क्या बोलते सारा दम है। यहाँ कोई नहीं पूछता जब युद्ध होता है तो तुम्हारी जो जनसंख्या है उसमें कितने लोग शरणम जानते हैं और कितने लोग शरणम जानते हैं, कोई नहीं पूछता इस बात को। हमने क्या विद्वानों का तर्क और वितर्क कराना है? हमारी तो जान खतरे में है। हमको तो संख्या बल चाहिए भैया, संख्या बल चाहिए, हमको जन बल चाहिए, क्योंकि हमारे पास मीडिया नहीं है, हमारे पास माफिया नहीं है, हमारे पास money नहीं है, हमारे पास सिर्फ एक चीज है, मैन पावर है हमारे पास में। हमारे पास में पूरा का पूरा समण समाज है।
इसको अगर कामयाब हो गए इकट्ठा करने में, और इसमें if but लगाते रहोगे, तूने ये किया, तूने वो किया, तेरी आवाज नीची, तेरी ऊंची, तू ये शब्द बोल गया, तू वो बोल गया, तू ये जानता नहीं, तू पहचानता नहीं, तेरा तो ईगो है, तेरी तो टांग है, इसका हाथ मत खींचो, इसका टांग खींचो, इसका पैर मत खींचो, इसकी टोपी खराब है, इसकी मूछ खराब है, इसने वहां ऐसा किया, वहां से वैसा किया, तो भैया आपको मरने से और आपको खत्म होने से दुनिया की कोई ताकत रोक नहीं सकती। आपके पास आखिरी मौका है, इसलिए अपने जन बल में दम लगाओ। और यहां जो संख्या 319 है, इसको 638 पहुंचाओ, इसको 1000 पहुंचाओ, इसको 2000 पहुंचाओ और इसमें दिन रात लगो। ये छोटी मोटी बातें भूल जाओ, खत्म हो जाओगे। ये छोटी मोटी बातें ही हमें तोड़ती हैं, हमारे टुकड़े होते हैं इनसे। अभी हमारे पास इन सब चीजों का समय नहीं है, हमारे पास सिर्फ इकट्ठे होने का समय है। और इकट्ठे होते ही आप यकीन मानना कि जहां चार लोग इकट्ठे होते हैं वहां लोगों का दम निकल जाता है। कहता है ये इकट्ठे क्यों हो रहे हैं, ये इकट्ठे क्यों हो रहे हैं? क्योंकि इकट्ठे होते ही सारी कायनात, सारी नेचर आपके मतलब आपके समर्थन में, आपको इकट्ठा करने में आपके साथ लग जाएगी, आपकी हर चीजें वो मिल जाएंगी जो आप सोच नहीं सकते। यूनिवर्सिटी आपकी फ्री मिल जाएंगी, स्कूल आपके दोबारा से खुल जाएंगे, बसें में आपको पास मिलना शुरू हो जाएगा, घर आपको सरकार बना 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 के देगी। ये सारे काम होंगे इकट्ठे होने पे। इकट्ठे होने पे आप चाहो तो उनसे 600 साल का मुआवजा भी ले लेना, 600 साल का कंपनसेशन ले लेना भाई, 600 साल का कंपनसेशन मिलेगा आपको आपके बाप दादाओं का जो हंडिया टांगी है, मगर इकट्ठे होने पे मिलेगा। और अलग अलग होने पे तो हो सकता है हंडिया और झाड़ू भी ना मिले इस बार, उसके भी टोटे पड़ जाए। और ये सब काम बहुत जल्दी हो रहा है, बहुत तेजी से। इतना जल्दी इतिहास में कभी नहीं हुआ जितना तेजी से आपको खत्म करने के लिए अब चल रहा है। और इसका सिर्फ एक ही है, जुड़ेंगे तो जीतेंगे। जिद्द है जुड़ने की, संघे शक्ति, संघ में शक्ति होती है। और ये जो लोग कहते हैं ना कि हम आपके साथ हैं, आप चिंता मत करो, हम आपके साथ हैं, भैया ये जो कहता है ना कि हम आपके साथ हैं, वही साथ नहीं है, ध्यान रखना। जो ये कहता है ना बाबूजी हम आपके साथ हैं, चिंता मत करो, भाई वही साथ नहीं है, वो कहीं और है वो। इसलिए ऐसे कहने वाले लोगों से काम नहीं चलेगा। यहाँ तो काम करो भैया, संघ में सबको काम करना पड़ेगा, ये संघ सबका है, इसका कोई मालिक नहीं होता। इसलिए इस concept को रट लो, इसको बताओ, बार बार बताओ, और छोटी मोटी बातों से विचलित मत हो। यहाँ राजनीतिक बहस होगी, राजनीति में ये कमाल की बहस होगी। आज के सारे समण हैं और सब राजनीति में अपनी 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 बात बिल्कुल ठीक करेंगे, मगर सारे के सारे सबको पता होना चाहिए कि उनकी एक ही बात होती है कि अगर वो एससी हैं तो राजनीति में हैं, अगर वो एससी एसटी नहीं होते तो कैसा एमएलए और कैसा एमपी एक बन के दिखा दे। आज पार्लियामेंट के अंदर, आज विधानसभा के अंदर ये जो रिजर्वेशन आज खत्म हो जाए, अगर एक भी बनकर दिखा दे, एक टिकट भी मिल जाए उनको, तो कहीं एक टिकट नहीं मिल सकता उनको। 16% लोग, 24% लोग हैं, हरा देंगे बाकी लोग, 51% चलता है, सारे एक साथ हो जाएंगे, क्योंकि वो तो जानते हैं संघ शक्ति क्या होती है, हमारे लोग नहीं जानते, इसलिए खत्म हो जाएंगे। और वो दिन दूर नहीं है, क्योंकि सबसे आखिर में ये रिजर्वेशन खत्म होगा। ऐसा तो ये खत्म ही है क्योंकि इनकी चलती नहीं है, मगर ये जड़ से खत्म हो जाएगा। यानी कि ये एक लॉ आएगा कि अब सब लोग काबिल हो गए हैं, सब लोग बहुत बढ़िया हो गए, अब SC ST के आरक्षण की अब कोई जरूरत नहीं है, ये 10 साल के लिए था, 10 साल पूरे हो गए, बात खत्म हो गई। ये होगा, ये 100% होगा अगर इकट्ठे नहीं हुए, और तब तक तो हम मर जाएंगे। दरअसल ये तो मरे ना मरे, मगर हमारा बेड़ा गर्क हो जाएगा। इसलिए अपना बेड़ा गर्क होने से बचाने के लिए अत्तदीपो भव भैया, अपना अपना स्वामी खुद बनना पड़ेगा, किसी की उम्मीद और आस में मत रहना। खुद पढ़ो, खुद लिखो, खुद बढ़ो, खुद इकट्ठे हो, इकट्ठे हो, इकट्ठे हो, इकट्ठे हो, इकट्ठे हो, जीत जाओगे। पहले भी जीते हो, फिर जीतेंगे। जब जब जुड़े हैं तब तब जीते हैं, जो जो जुड़े हैं वो वो जीते हैं। देखो समुद्र, जो नदियों का पानी है जब वो जुड़ जाता है तो समुद्र बन जाता है, अच्छे अच्छे जहाज को डुबो देता है समुद्र। और जब सुनामी आती है तो कई के टापुओं को ले लेकर डूब जाता है। क्या नालियों से पानी, नदी से पानी होते होते तो इकट्ठा हुआ है, बस इकट्ठा ही तो होना है। इकट्ठे होने में बड़ी ताकत है, अलग अलग होने में कोई कोई फायदा नहीं है। धन्यवाद। आप सभी से ये निवेदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी हैं और आपको लगता है कि धम्म की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भाषा में कन्वर्ट करके आगे बढ़ानी चाहिए या प्रिंट में किताब में छापनी चाहिए या इसकी जो ऑडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए, तो आपको लिबर्टी है, आपको छूट है। ये सभी कॉपीराइट फ्री हैं। आप अपने फेसबुक पे, अपने पेज पे, अपने ट्विटर पे या अपने हैंडल पे या लिंक को कहीं भी शेयर कर सकते हैं, कहीं भी चला सकते हैं। आप यूट्यूब पे भी चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं। इसके लिए इजाज़त लेने की या परमिशन लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप इसको अपना मान के चलाएं, क्योंकि धम्म सबका है। हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुरुषों का है, उन्हीं की बात को सरल भाषा में बताते हैं। हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पर कि हम इसको लोड कर देते हैं, बाकी सारी ये पूंजी आपकी है। धन्यवाद।
धम्मं शरणं गच्छामि।
बुद्धं शरणं गच्छामि।
धम्मं शरणं गच्छामि।
शरणं गच्छामि।
Sangham saranam gacchami.
Sangham शरणं गच्छामि।
Dutiyampi Buddham saranam gacchami.
Dutiyampi Buddham शरणं गच्छामि।
Dutiyampi Dhammam saranam gacchami.
Dutiyampi Dhammam शरणं गच्छामि।
Dutiyampi Sangham saranam gacchami.
Dutiyampi Sangham शरणं गच्छामि।
Tatiyampi Buddham saranam gacchami.
Tatiyampi Buddham शरणं गच्छामि।
Tatiyampi Dhammam saranam gacchami.
Tatiyampi Dhammam शरणं गच्छामि।
Tatiyampi Sangham saranam gacchami.
Tatiyampi Sangham शरणं गच्छामि।
Sadhu, sadhu.